हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इंग्लिश मेन कोर्स बुक का लेसन करने जा रहे हैं। Lesson number fourth, A Gift for Christmas. Page number 46 पर ये आपको लेसन दिया गया है। स्टूडेंट्स, ये लेसन लिखा हुआ है ओ हेनरी ने। ओ हेनरी का एक्चुअल नेम था विलियम सिडनी पोर्टर, और ये सिर्फ साहित्य लिखने के लिए या कहानियां लिखने के लिए अपना दूसरा नेम यूज करते थे ओ हेनरी। अमेरिका के ये राइटर थे और उनकी stories India as well as America दोनों कंट्रीज में काफ़ी पॉपुलर हैं। इस लेसन में ये बताया गया है कि मैरिज के बाद भी क्या एक हस्बैंड और वाइफ में सच्चा प्यार हो सकता है, और मैरिज के बाद अगर हस्बैंड वाइफ को गरीबी देखनी पड़े अपनी लाइफ में तो भी वो छोटे-छोटे इंसिडेंट से कैसे खुशियां ढूंढ सकते हैं। लेसन बड़ा इंटरेस्टिंग है स्टूडेंट्स, तो लाइन टू लाइन ट्रांसलेशन इस लेसन की हम स्टार्ट करते हैं। First line, one dollar and eighty seven cents, that was all, and sixty cents of it was in pennies. एक डॉलर और एट्टी सेवन सेंट्स, बस यही कुछ था, और इसमें से साठ सेंट्स ऐसे थे जो छोटे-छोटे सिक्कों में थे। स्टूडेंट्स, एक डॉलर में सौ सेंट्स होते हैं, तो इट मीन्स जिस लेडी की यहां पर बात की जा रही है उसके पास सवा एक डॉलर से कुछ ज्यादा था। आप डेढ़ डॉलर से कुछ ज्यादा भी इसे मान सकते हो। अब कहानी यहां से मेन शुरू होती है कि डेला जो है उसके पास सिर्फ वन डॉलर और एट्टी सेवन सेंट्स थे और वो इससे कुछ लेना चाहती थी, पर ज्यादातर पैसे छोटे सिक्कों में थे। Penny saved one and two at a time. किसी समय उसने एक या दो सिक्के हमेशा बचाकर रखे हुए थे। Three times Della counted it. तीन बार डेला ने ये पैसे गिने। And the next day would be Christmas. और अगले दिन क्रिसमस का त्योहार था। यहाँ पर इस स्टोरी में हस्बैंड का नाम है जिम और वाइफ का नाम है Della. Next para, there was clearly nothing that Della could do except to throw herself on the dirty little couch and cry. अब डेला के पास इतना कुछ था ही नहीं कि वो रोने के अलावा कुछ कर भी सके, तो वो डेला जो थी वो घटिया से सोफे पर, जो छोटा सा सोफा था, वहां पर जाकर लेट गई और रोने लगी।
While Della is crying, let us take a look at her home, which is a furnished flat at eight dollar a week. जब तक डेला रो रही है अपने सोफे पर, चलिए हम उसके घर का नज़ारा एक बार देख लें। उसका छोटा सा घर है जिसमें बेसिक सारी अमेनिटीज दी गई हैं, फर्नीचर वगैरह है, घर उसका अच्छा बना हुआ है और एक हफ्ते के आठ डॉलर किराया उस घर का जा रहा है, यानी वो किराए का मकान था। You see signs of poverty wherever you turn your eyes. घर तो अच्छा था, पर घर के अंदर जो सामान था उससे देखकर उसके घर की गरीबी का अंदाजा हो सकता था। आप जहां कहीं उसके घर में देखो गरीबी दिखाई दे रही थी। What else can you expect when Della's husband, Mister James Gillingham Young, earns just twenty dollar a week? Della के हस्बैंड का नाम था जिम, पर जिम का पूरा नाम यहां पर आपको दिया हुआ है मिस्टर जेम्स जिलिंगम यंग, जो कि सिर्फ हफ्ते के बीस डॉलर कमाता था। बीस डॉलर में से आठ डॉलर घर का किराया चला जाता था, बाकी बारह डॉलर उनके पास बचते थे अपना पूरे हफ्ते का राशन पानी लेने के लिए। डेला फिनिश्ड क्राइंग। डेला ने रोना बंद किया। She went up to the looking glass and began to powder her cheeks. अब वो शीशे के सामने गई और अपने गालों पर उसने पाउडर लगाना शुरू कर दिया, अपने आप को संवारना शुरू किया। Then she stood by the window and looked out dully at a grey cat walking on a grey fence in a grey backyard. अब वो खिड़की के पास चले गई अनमने मन से। डली का मतलब है यहाँ पर अनमना मन। अनमने मन से उसने खिड़की के बाहर देखा, वहां पर एक ग्रे कलर की कैट थी जो ग्रे कलर की फेंस के पास एक गली के पीछे वाले हिस्से में टहल रही थी, घूम रही थी। फेंस का मतलब पूरी दीवार ना बने हो ना, सिर्फ लोहे के कुछ दीवार की तरह फेंसेस लगा देना, जैसा कि हम अक्सर खेतों के बाहर देखते हैं। फेंस को हम हिंदी में कई बार बोलते हैं बाड़ लगाना। Tomorrow would be Christmas Day and she had only one dollar eighty seven cents with which to buy a Jim a present. कल क्रिसमस का त्योहार आने वाला था और उसके पास सिर्फ एक डॉलर सत्तासी सेंट्स थे जिससे उसने अपने हस्बैंड जिम को गिफ्ट देना था, पर ये पैसे इतने का कम थे कि इससे कोई भी गिफ्ट नहीं आ सकता था। She had been saving every penny she could for months with this result. हर सिक्के को उसने जोड़ने की कोशिश की कई महीनों से, तो भी उसके पास इतने ही पैसे हो पाए। Twenty dollars a week does not go far. जो उसका हस्बैंड बीस डॉलर कमाता था उससे भी घर का गुजारा ढंग से नहीं चल पाता था। Expenses had been greater than she had calculated. वो जितना अंदाजा लगाती हर बार खर्चे उससे ज्यादा हो जाते। एक्सपेंसेस का मतलब है खर्चे, जिसे हम एक्सपेंडिचर्स भी बोलते हैं।
They always are, हर बार ऐसा ही होता। Only one dollar eighty seven cents to buy a present for Jim. हर बार वो पैसे बचाती और एंड में इतने ही पैसे उसके पास बचते जिम के लिए तोहफा लेने को। Her Jim, oh the many happy hours she had spent planning for something nice for him. उसका पति जिम, जिसके लिए उसने बहुत सारे अच्छा समय व्यतीत कर दिया, बिता दिया ये सोचने के लिए कि वो अपने पति को क्या अच्छा तोहफा दे। Something fine and rare, worthy of the honour of being owned by Jim. कुछ ऐसा जो बढ़िया हो, जो अद्भुत हो और जो जिम की पर्सनैलिटी पे सूट भी करे और जिससे जिम की शान शौकत, उसकी इज्जत बढ़े, वो कुछ ऐसा देना चाहती थी। Suddenly Della turned away from the window and stood before the glass. Della ये सारी चीजें सोच रही थी, खिड़की बंद कर कर वो मुड़ी और वापस शीशे के आगे आ गई। Her eyes were shining brilliantly but her face had lost its colour all sudden. उसकी आंखें चमक से चमक रही थी पर उसके चेहरे की जो लाली थी, जो उसके चेहरे का रंग था, वो अचानक उड़ गया। Rapidly she pulled down her hair and let it fall to its full length. अचानक उसने अपने सुंदर बाल खोल दिए और उसके सुंदर बाल जो थे वो पूरी लेंथ में खुल गए और उसके घुटनों तक ये बाल पहुंच रहे थे। Now there were two possessions of James Tillingham Young's in which they both took great pride. अब दोनों की बात की जा रही है कि जिम और डेला दोनों की अपनी अपनी अनमोल चीजें थी जिनको लेकर दोनों को बड़ा गर्व था। One was Jim's gold watch that had been his father's and grandfather's, the other was Della's hair. Jim की जो अनमोल चीज थी वो थी उसकी सोने की घड़ी जो कि उसके पिताजी ने दी थी और पिताजी को उनके पिताजी ने दी थी, यानी ग्रैंडफादर से ये घड़ी चलती आ रही थी और जिम तक ये घड़ी पहुंची। The other was Della's hair. दूसरी अनमोल चीज डेला के लिए थी उसके सुंदर बाल। डेला को अपने बालों पर बड़ा गर्व था। Della let fall her beautiful hair and it looked like a cascade of brown waters. Della ने अपने सुंदर बाल खोल दिए और ऐसा लग रहा था जैसे भूरे रंग के पानी का सुंदर झरना खुल गया हो। कैस्केड का मतलब है झरना। It reached below her knees. ये सुंदर बाल उसके घुटनों तक पहुंच रहे थे। Quickly and nervously she combed it and did it up again. जल्दी से, क्विकली यानी जल्दी से, इमीडिएटली भी इसे हम बोलते हैं, और नर्वस होकर, घबराकर उसने जल्दी से अपने बालों को कंघी की और बालों को दोबारा से समेटा। For a minute she faltered. एक मिनट के लिए तो वो बिल्कुल कमजोर पड़ गई। फॉल्टर्ड का मतलब है कमजोर पड़ना या अपने होश खो देना।
Tears appeared in her eyes, उसकी आंखों में आंसू आ गए। ऐसा क्या हुआ कि डेला एकदम कमजोर पड़ गई, उसका चेहरा मुरझा गया, और ऐसा क्या था जिसकी वजह से डेला रोने लगी? ये हम आने वाले दिनों में चैप्टर को कंप्लीट पढ़ेंगे। अब स्टूडेंट्स हम बात कर लेते हैं अपने होमवर्क की। वर्कशीट आपको प्रोवाइड की गई है। वर्कशीट का पैटर्न दोबारा से थोड़ा चेंज किया गया है ताकि वर्कशीट आप लोगों के लिए कुछ इंटरेस्टिंग बन सके। सबसे पहले fill in the blanks. Fill up आपने दो दिए हुए ऑप्शन में से सही फिल करने हैं। नंबर वन है Della had only one dash and eighty seven cents. Della के पास एक डैश और एट्टी सेवन सेंट्स थे। सही ऑप्शन आप लोगों ने चुनना है। डेला फिनिश डैश, डेला ने डैश करना बंद किया। Number three, the meaning of present is dash. Present word का मतलब क्या है, ये आपने सही वर्ड चुनना है। Jim had dash watch, Jim के पास डैश की घड़ी थी। उसके बाद स्टूडेंट्स मैचअप्स, ये बड़े आप ध्यान से समझिएगा। आपको ए कॉलम और बी कॉलम दिया गया है। ए कॉलम के वर्ड को आपने बी कॉलम के वर्ड के साथ मैच करना है। नंबर वन है क्रिसमस, किस दिन क्रिसमस मनाया जाता है वो आपने चुनना है। नंबर टू एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस का मतलब है खर्चे। खर्चों को इंग्लिश में एक और वर्ड से जाना जाता है, वो वर्ड आप चुनिए। नंबर थ्री क्विकली, क्विकली का मतलब है जल्दी। जल्दी को हम इंग्लिश में और क्या कहते हैं, वो भी वर्ड आपने चुनना है। ये सारे वर्ड्स के सेकंड मीनिंग्स भी आपको वीडियो में बताए गए हैं। प्रॉपर डिस्क्रिप्शन के लिए वीडियो कंप्लीट जरूर देखो। नंबर फोर डेला, डेला के पास क्या था वो आपने बी ऑप्शन में से चुनना है। उसके बाद थर्ड इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि दी हुई वीडियो में से आपने दस डिफिकल्ट वर्ड्स चुनकर अपने कॉपी पर लिखने हैं और उनके स्पेलिंग्स भी याद करने हैं। Thank you students.